Nocturnal enuresis, bed wetting, bed गीला करना रात में, उसके बारे में अभी बात कर रहा हूं, भाग 2 पार्ट 2। क्या है कि एक तो बच्चों को समझाओ कि भाई अभी तू बड़ा हो गया है और ये तू बेड गीला कर रहा है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसको टोकना नहीं, ठोकना नहीं, कुछ नहीं करने का है। उसको बोलना है कि ठीक है, सोने के 3 घंटे पहले पानी, चाय, नाश्ता, खाना पीना सब बंद करना है, नंबर 1, सोने के 3 घंटे पहले। नंबर 2, जब सोने के पहले वो टॉयलेट जाके आएगा, पेशाब करके आएगा। नंबर 3, अलार्म लगाना है सोने के 3 घंटे बाद। समझो 10 बजे सोता है तो 1 बजे का अलार्म लगाने का है और 1 बजे अलार्म लगा के देखना है कि उसने बेड वेट किया है क्या। समझो उसने बेड वेट किया है, इसका मतलब 3 घंटे के पहले ही उसने पेशाब कर दिया है। तो फिर हमको क्या करना पड़ेगा, दूसरे दिन 12 बजे का अलार्म लगाना पड़ेगा और 12 बजे उठाना पड़ेगा। हमको ये टाइम निश्चित करना है ट्रायल एंड एरर से कि भाई अप्रॉक्सीमेटली ये बेड गिल्ला करता है तो उसका टाइमिंग क्या है, 3 घंटे बाद में करता है कि 4 घंटे बाद में, कि 5 घंटे बाद में, कि 2 घंटे बाद में। एक बार हमको ये मालूम हो गया कि अंदाजे 3 घंटे बाद में ये बेड गिल्ला करता है, तो वो उसके जस्ट पहले अलार्म लगाने का है, उसको उठाने का है, बाथरूम ले जाना है और बाथरूम ले जाके उसको बाथरूम करवा के लेके आके फिर सुलवाने का है। तो उसमें 10 बजे सोता है, आपको ये मालूम पड़ा कि ये अप्रॉक्सीमेटली 1 और 2 के बीच में कभी कभी बेड गिल्ला करता है, तो हम 1 बजे का अलार्म लगाएंगे, उसको उठा के लाएंगे और उसको फिर सुला देंगे। उसके बाद में भी उसने बेड गिल्ला किया, इसका मतलब ये सेकंड टाइम ऐसा होता है, तो फिर हम क्या करेंगे, 3 घंटे के बाद में और अलार्म लगा देंगे, मतलब 4 बजे का अलार्म लगा देंगे और फिर देखेंगे अभी सेकंड टाइम कब कर रहा है। वो भी ट्रायल एंड एरर से मालूमात कर लेंगे कि अप्रॉक्सीमेटली इसका टाइम क्या है, कितने घंटे बाद में ये सोने के बाद बेड गिल्ला करता है। और वो समझो ऐसा मालूम पड़ा कि ये पहले 1 बजे अप्रॉक्सीमेटली करता है तो उसके पहले अलार्म लगाएंगे, दूसरा 4 बजे करता है तो उसके पहले अलार्म लगा देंगे, उसको उठाएंगे और उसको टॉयलेट लेकर जाके वापस आके सुलवा देंगे। और फिर ये समय जो है हमको, ये समय हमको धीरे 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 बढ़ाने का है। क्या हो जाएगा, इसका एक कंडीशनिंग हो जाएगा बच्चे का। रोज उसको उठाएंगे टॉयलेट लेके जाएंगे, रोज उसको उठाएंगे टॉयलेट लेके जाएंगे, तो एक कंडीशनिंग हो जाता है। और वो कंडीशनिंग ऐसा होता है कि जैसे ही उसकी थैली, पेशाब की थैली भर जाएंगी तो उसको वो सेंसेशन आ जाएगा, वो उठ जाएगा और टॉयलेट जाके आएंगे, वापस सो जाएंगे।
तो ये कंडीशनिंग होना है, उसके लिए ये मेथड अप्लीकेबल है। और ये मेथड आप करते हैं तो डेफिनेटली एक ऐसा समय आएगा बार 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 उठा के कि वो खुद ही उसका जो ब्लैडर भर गया होगा तो उठ जाएगा और जाके टॉयलेट करके वापस आ जाएगा। तो ये मेथड बहुत ही पावरफुल है और ये मेथड से बहुत अच्छा फायदा होता है। Thank you very much. मानसिक रोगी तथा शराबी के व्यसनी, इनको बिना रिश्तेदार अकेले हम हमारे हॉस्पिटल में पेशेंट को भर्ती करते हैं और उनका इलाज करते हैं।